तो आज का नाश्ता ना हम सूजी से बनाकर तैयार करेंगे। ये ना देसी नाचोस आप बोल सकते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत बढ़िया बनता है। छोटी छोटी भूख के लिए ना ज़बरदस्त वाली रेसिपी है। तो जिसके लिए हम यहाँ पे लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे दो आ, कप जितना पानी। ये मेजरिंग कप से ले रही हूँ, आप कोई भी नाप के लिए कटोरी रख सकते हो। उसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच कूटा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट है, आप पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच यहाँ पे हम तेल डालेंगे और इन सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेते हैं। और थोड़ा सा गर्म ही रहेगा, उसमें हम बहुत ज़्यादा उबाल पे हम सूजी नहीं मिक्स करेंगे, हल्का सा गर्म रहेगा, उसमें ही हम एक कप जितना सूजी इसमें मिला देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें मिक्स करेंगे, क्योंकि पानी बहुत जल्दी सूजी एब्जॉर्ब करता है और इसे लगातार इस तरह से हम चलाते रहेंगे जब तक कि ये बिल्कुल डो शेप के फॉर्म में ना आ जाए। देख सकते हैं कि कढ़ाई को बिल्कुल अच्छे से छोड़ रहा है, तो बस फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे निकाल लेंगे एक दूसरे बोल में। तो सारा मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले मिलाएंगे। तो एक चम्मच यहाँ पे अजवाइन है जो मैंने हाथों से क्रश करके मिलाया है, एक छोटा चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर। और हाथों से क्रश करके यहाँ पे कस्तूरी मेथी मिला रहे हैं। बाइंडिंग के लिए ना दो बड़ा चम्मच हम यहाँ पे कॉर्नफ्लावर मिला रहे हैं। कॉर्नफ्लावर नहीं है तो उसकी जगह अरारोट या मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दो मीडियम साइज़ का आलू है, इसे अच्छे से मैंने बॉईल करके मैश कर लिया है। कोई भी लम्स बड़ी सी गुठली इसमें नहीं है, तो मैं अच्छे से मैश करें या कद्दूकस भी इसी में कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को ठंडा हो जाने के बाद ना सूजी बहुत जल्दी हाथों में स्टिक हो जाएगा, गर्म रहेगा तो ठंडा हो जाए उसके बाद सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक अच्छा सा डो हम बनाकर तैयार कर लेंगे जिसमें सारा मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये सारा अच्छे से मिक्स हो गया। अब ना ये डो को हम थोड़ा सा चिकना करेंगे हल्के सा ऑयल इसमें मिला के। तो एक से दो चम्मच हम इसमें ऑयल मिलाएंगे, ये अच्छे से चिकना हो जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त वाली रेसिपी है। तो बच्चों को, अगर छोटा बच्चा है ना, अगर उसको आप टिफ़िन में देंगे तो टिफ़िन बिल्कुल ख़त्म होकर आएगा। बहुत ही आपको अच्छा लगेगा ये रेसिपी बनाने के बाद आप किसी को भी सर्व करेंगे। बहुत ही क्रिस्पी फूला फूला देसी नाचोस हमारा बन के तैयार होता है। तो मैंने एक पोर्शन उसका ले लिया, उसका लोई बना लिया और यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लावर से इसको डस्ट कर दिया क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहता है ये। तो इसे ना अच्छे से हम कोट कर लेंगे कॉर्नफ्लावर के साथ और उसके बाद देखेंगे ना कि अब बेलने में कोई परेशानी नहीं हो रही। बहुत पतला नहीं बेलना, हल्का थिक रखेंगे और बताऊंगी मैं हल्का थिक क्यों रखना है। तो इसे हम अच्छे से पहले बेल लेते हैं और उसके बाद फिर हम इसको कट कर लेंगे। तो कट आप किसी भी शेप में कर सकते हैं, जैसे हम शक्कर पारा बनाते हैं वैसे भी। मैंने यहाँ मोटा मोटा कट करके इसको ट्रायंगुलर शेप में देसी नाचोस का की तरह इसको कट किया है। बच्चों को आप सर्व करेंगे ना किसी भी डिप के साथ, नॉर्मल सी चटनी के साथ।
बहुत पसंद आएगा। तो ये सारा मैंने इस तरह से कट कर लिया एक बैच को, बाकी सारा बचा हुआ भी ना इसी तरीके से हम कट कर लेंगे। तो मैंने सारा कट कर लिया था और एक तरफ तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल गर्म हो गया है, फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे और एक एक करके सारा जो हमने कट करके रखा है ना उसको इसमें हम डाल देंगे। तो देख सकते हैं कि मैंने क्यों बोला था कि थोड़ा सा थिक करेंगे। जैसे ही तेल में डालेंगे ना ये बिल्कुल फूल जाएगा। बहुत ही अच्छा फूला फूला हमारा क्रंची क्रिस्पी फ्लेकी ये नाश्ता बन के तैयार हो सकता है। तो देख सकते हैं कि जो भी इंग्रेडिएंट हमने इसमें इस्तेमाल किया है वो सारा घर में ही अवेलेबल रहता है। तो कॉर्नफ्लावर जो मैंने यूज़ किया उसकी जगह पे आप मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे हम एक बार ही पलट देंगे, दोनों तरफ से अच्छे से क्रंच आ जाए, फूला फूला बन गया है हमारा जो ये स्नैक है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। चैनल पे न्यू हैं, यूट्यूब से देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक से देख रहे हैं तो ज़रूर से फॉलो कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। कमेंट करके मुझे बताइएगा ये ज़बरदस्त वाली स्नैक्स की रेसिपी आपको कैसी लगी। ट्राई ज़रूर कीजिएगा क्योंकि बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। तो ये दूसरा बैच भी इसी तरह से हम, बाकी बचा हुआ भी इसी तरह से हम तैयार कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट में। तो ये मैंने दूसरा बैच भी तेल में डाल दिया है और बाकी बचा हुआ भी ना हम इसी तरह से डीप फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। झटपट वाली रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप कोई भी डिप किसी भी चटनी सॉस के साथ आप सर्व कीजिए, नॉर्मल से केचप के साथ सर्व कीजिए, चाय के साथ ऐसे ही खाइए, बहुत ज़बरदस्त लगेगा, बहुत ही क्रंची बन के तैयार होता है। तो एक बार ना ज़रूर बनाइएगा अगर आपने ये रेसिपी नहीं ट्राई किया है। Thanks for watching, enjoy.